How to fix OnePlus Nord 2 message not receiving problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में message not receiving problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके वन प्लस के मोबाइल पे मैसेज रिसीव नहीं कर रहे तो उसके पीछे क्या प्रॉब्लम है, क्या सॉल्यूशन करना होगा, कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही बताने वाला हूँ। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो के साथ बने रहिए। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आप अपने मोबाइल के रिचार्ज वगैरह चेक करें, मोबाइल को रिस्टार्ट करें और अपना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करें। उसके लिए आपको सिस्टम पर जाना है, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करना है, reset wifi mobile and Bluetooth पर क्लिक करना है। उसके बाद जाना है अपने सिम को सेलेक्ट करना है और रीसेट सेटिंग कर देना है। जिस भी सिम पे आपको मैसेज प्रॉब्लम आ रहा है उस सिम को सेलेक्ट करना है और रीसेट सेटिंग कर देना है। उसके बाद चेक करके देखें प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते हैं तो दोस्तों आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन पे जाना है। तो नेक्स्ट पे दोस्तों आपको करना क्या है, आप अपने यहाँ प्ले स्टोर में जाइए और उसके बाद अपना मैसेजिंग को सर्च कीजिए एंड then उस ऐप को अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद दोबारा से चेक करके देख सकते हैं, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो मोबाइल रिचार्ज वगैरह चेक करें। ठीक है, मोबाइल पे रिचार्ज होना चाहिए, इनकमिंग यहाँ पे होना चाहिए, तभी आपका मैसेज रिसीव्ड आप कर पाओगे। उसके बाद आपके जो यहाँ पे आ, मैसेज है, ठीक है, उसके लिए आ, जो नेक्स्ट सॉल्यूशन होगा आपको जाना होगा आपके ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे, सेटिंग पर जाइए, उसके बाद app and notification see all apps पर क्लिक करें और मैसेज को फाइंड आउट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैसेज पे जाने के बाद आपको स्टोरेज एंड कैश पर क्लिक करना है, स्टोरेज पर क्लिक करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपको बैक कर देना है। उसके बाद सारे परमिशंस वगैरह अलाउ कीजिए। एसएमएस स्पेशली इसको अगर अलाउ है तो डिनाई कर दीजिए, डिनाई एनीवे करके आपको दोबारा से अलाउ करना होगा। ठीक है, अगर डिनाई है ऑलरेडी तो आपको अलाउ करना है। तो उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें एंड then checkout करके देखें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने Message not receiving problem solve कर सकते हैं। साथ ही साथ मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो कर लीजिए। अगर आपको इसके रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आते है दोबारा से तो आप अपने नेटवर्क ऑपरेटर को कांटेक्ट करके पूछें कि आपके जो मोबाइल है, आपके सिम है, उस पर ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। ठीक है, तो ये था दोस्तों message not receiving problem solution. उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.